मस्जिद और ram mandir का विवाद सामने आया। एक नाम ऐसा था जो लगातार चर्चाओं में रहा और वो नाम था इकबाल अंसारी जी का। हमारे साथ इकबाल अंसारी जी मौजूद हैं। इकबाल जी, एक लंबी लड़ाई आपने लड़ी थी और उसके बाद हालांकि जीत जो थी वो ram mandir पक्ष की हुई। फिलहाल अब आपको न्योता भेजा गया है ram mandir ट्रस्ट की ओर से, तो क्या है प्लान आपका, जाएंगे आप?
देखिए, ये ayodhya नगरी है। Lower court, high court, supreme court. Supreme court ने फैसला किया, पूरे देश के मुसलमानों ने सम्मान किया। पूरे देश में कोई एक पत्ता नहीं हिला, न कहीं धरना हुआ, न कहीं प्रदर्शन हुआ, कोई मुकदमा हुआ। आज मुसलमान मस्जिद का जो भी मसला रहा वो सब जो है 9 नवंबर को भूल चुका है। आज जो है ayodhya की जो धरती है ये गंगा जमुनी तहजीब की है। ayodhya में सारे धर्म के, सारे जात के लोग बसते हैं, यहाँ कोई विवाद नहीं है। ayodhya में हिंदू मुसलमानों के बीच में कोई दरार नहीं, हर धर्म के लोग यहाँ बसते हैं। जो कुछ भी हुआ उसको भूल चुके हैं। आज हमको भी निमंत्रण मिला है, हम भी जाएंगे।
अच्छा, जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आए थे तो उस दौरान यूं तो सभी ने पुष्प वर्षा करके स्वागत की थी, उसमें आपका भी नाम काफी चर्चाओं में रहा। आपने और कई सारे मुसलमान मित्र ऐसे थे जिन्होंने फूल वर्षा की थी, लेकिन इसके बाद फिर हम देखते हैं कि कुछ मुस्लिम नेता ऐसे होते हैं जो राजनीतिक बयानबाजी करते हैं, जो कहते हैं कि 500 साल तक हमने जिसके लिए लड़ाई की वो मस्जिद हमसे छीन ली गई। ऐसे बयान जब आते हैं तो आपको क्या महसूस होता है, क्योंकि क्या ये गंगा जमुना तहजीब पर सीधा वार है?
देखिए, सवाल हमारे यहाँ ayodhya का है। जब सुप्रीम कोर्ट ने फैसला किया 9 नवंबर को तो पूरे देश के मुसलमानों ने सम्मान किया। आज मंदिर बन के तैयार है। आज जो है बयानबाजी की ज़रूरत नहीं है। आज जितने सारे हिंदू और मुसलमान 4 साल के जो है कहीं धरना नहीं दिए, प्रदर्शन नहीं, कोई मुकदमा नहीं हुआ। आज इस, इस चीज़ की ज़रूरत नहीं है।
अच्छा, ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी बयानबाजी चल रही है। आपका क्या प्लान है? आप, आप जाएंगे, परिवार के साथ जाएंगे, मित्रों के साथ जाएंगे? किस तरह 22 जनवरी को आप ये जो भव्य ram mandir का निर्माण हो रहा है इसमें अपनी भूमिका निभाने वाले हैं?
देखिए, ये ayodhya नगरी है, यहाँ कोई भेदभाव नहीं है, ना किसी हिंदू मुसलमानों में कोई नफरत है, एक दूसरे के लोग संपर्की हैं। ayodhya का धार्मिक प्रोग्राम है। जब भी यहाँ ayodhya में कोई प्रोग्राम होता है, चाहे हिंदू का हो चाहे मुसलमान का हो, एक दूसरे का सहयोग यहाँ हमेशा रहता है। आज हमको भी न्योता मिला है, हम भी जाएंगे।
देश के मुसलमानों से जिन्हें कुछ राजनेता बरगलाने की कोशिश कर रहे हैं, भड़काने की कोशिश कर रहे हैं, उन्हें कोई अपील आप करना चाहें, कोई संदेश देना चाहें, और खासकर 22 जनवरी को लेकर जो अपीलें की जा रही हैं?
देखिए, अब जो है लोग जो है जितना भी बात जो है कोई भी बात जो लोग आजकल कर रहे हैं, इसकी अब ज़रूरत नहीं है। अब राज राजनेताओं को टिप्पणी करने की ज़रूरत नहीं है। 4 साल बीत चुका है, मंदिर बन के तैयार है। इससे पहले वो लोग कहाँ थे? इलेक्शन आ रहा है, मंदिर का काम तो जो है मंदिर पूरा हो चुका है, प्रधानमंत्री जी आ रहे हैं, देश के देश विदेश के लोग आ रहे हैं। अब जो है टिप्पणी की ज़रूरत नहीं है। लोगों को चाहिए, हम तो लोगों हम तो पूरे देश के मुसलमानों को एक सलाह देते हैं कि नेताओं की टिप्पणी में लोग ना आवें, क्योंकि जब जो है 9 नवंबर को सुप्रीम कोर्ट ने फैसला किया, पूरे देश के मुसलमानों ने सम्मान किया। जब कोई देश में एक पत्ता भी नहीं हिला, न कहीं धरना हुआ, न कहीं प्रदर्शन हुआ। आज जो है नेताओं की टिप्पणी की, की, की जरूरत बिल्कुल जो है सुनने की है ही नहीं है।
अच्छा, एक सवाल और, जिस तरह आप पक्षकार रहे थे बाबरी मस्जिद के, आपने खुलकर पक्ष रखा और आपसे पह, आपसे पहले आपके जो पिताजी हैं मोहम्मद हाशिम जी, वो पिचानवे वर्ष की आयु में भी केस लड़ रहे थे, जीत ram mandir पक्ष की हुई, लेकिन उसके बाद जिस तरह से आपने इस फैसले का स्वागत किया, देश भर के मुसलमानों से कहा कि इसका स्वागत कीजिए, क्या आपके वर्ग में भी आपको इस पे किसी तरह की हीन भावना देखने को मिली या क्या कुछ आपके वर्ग के लोगों ने विरोध किया इस बात का कि आप क्यों इसका सम्मान कर रहे हैं?
देखिए, मुसलमान जो है किसी ने नहीं विरोध किया। जब हमने जो है मंदिर का फैसला आया तो पूरे देश के मुसलमानों ने सम्मान किया। सारे देश के मुसलमान हमारे साथ रहा, कहीं एक पत्ता भी नहीं हिला। हिंदू मुसलमानों का सौहार्द बना रहा, आज भी बना है।
चलिए शुक्रिया। ये थे हमारे साथ इकबाल अंसारी जी, जो कि पक्षकार थे बाबरी मस्जिद के, लेकिन फैसला आने के बाद उन्होंने इसका स्वागत किया। फिलहाल इन्हें निमंत्रण मिला है ram mandir nirman का, जिस तरह से कार्य आगे बढ़ रहा है उसके उद्घाटन का निमंत्रण, और इनका कहना है कि वो इसमें जरूर शामिल होंगे। कैमरामैन मनीष के साथ NewsIndia के लिए ayodhya से मैं चारुल शर्मा।